Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं मैग्नेट ब्रेन्स पर। साथ ही साथ आपको एक सुखद समाचार भी देना चाहती हूं कि आ गई है मैग्नेट ब्रेन्स की बुक्स और ई बुक्स, जो कि आपको बहुत ही हेल्प करने वाली हैं आपकी वार्षिक परीक्षाओं में भी और आगे आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी। जी हाँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, क्लिक कीजिए, आपको सभी जानकारी प्राप्त हो जाएगी, क्योंकि उनमें है बहुत कुछ, एमसीक्यूज, सैंपल पेपर्स, साथ ही साथ previous year question papers, NCERT solution, कहा ना कि बहुत कुछ है जो आपको बहुत हेल्प करेंगी और आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्रैक करने में पूरी पूरी हेल्प करेंगी। तो विद्यार्थी हमारे साथ बने रहो। अब हम चलते हैं इस वीडियो की तरफ, ठीक है। तो हमने अपनी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो का पाठ एक पूरा कर लिया है। नाम है devsena ka geet और कार्नेलिया का गीत, लिखा है छायावादी कवि जयशंकर प्रसाद जी ने। आज हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं इसी चैप्टर का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, जिसके अंतर्गत हम पुनः एक बार देखेंगे कवि जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय, साथ ही साथ कविता को एक बार फिर से पढ़ेंगे, उसके अर्थ को जानेंगे, भावार्थ को जानेंगे, काव्य सौंदर्य को जानेंगे और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा भी होगी। तो मैं बस यही कहूंगी कि शुरू से लेकर एंड तक मेरे साथ बने रहना। यदि आपने किसी कारणवश यदि Previous Video इस चैप्टर के नहीं देखे हैं तो उनको तो देखना ही है, लेकिन इसको और अधिक ध्यान से देखो ताकि आपको सब कुछ समझ में आ जाए, क्योंकि हम करने वाले हैं इसमें कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले हम चलते हैं जयशंकर प्रसाद जी के जीवन परिचय की ओर। अठारह सौ नवासी से सन उन्नीस सौ सैंतीस ये रहा इनका जीवन काल, ठीक है। लगभग अड़तालीस उनचास वर्ष की आयु, इतनी सी आयु, अल्पायु कह सकते हैं इसको, लेकिन इतने से जीवन काल में उन्होंने हिंदी साहित्य को एक अनोखा, एक अनोखी आ, मतलब कह सकते हैं कि रचनाएं प्रदान की और अपना योगदान दिया, सहयोग दिया। जयशंकर प्रसाद जी का जन्म काशी में हुआ। वे विद्यालय शिक्षा केवल आठवीं कक्षा तक प्राप्त कर सके, किंतु स्वाध्याय द्वारा उन्होंने संस्कृत, पाली, उर्दू और अंग्रेजी भाषाओं तथा साहित्य का गहन अध्ययन किया। स्वाध्याय जानते हैं आप, सेल्फ स्टडी। यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि हम पढ़ लें कहीं भी, ठीक है, खूब पढ़ लें, लेकिन जब तक हम सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे उसका प्रतिफल हमें नहीं प्राप्त होता है। फिर हमें लगता है कि हमने इतनी मेहनत की और ऐसा रिजल्ट आया क्यों, फिर हम दुखी हो जाते हैं। तो बेटा सेल्फ स्टडी बहुत जरूरी है, स्वाध्याय कीजिए ताकि आप अच्छे से अच्छे अंक भी प्राप्त कर सकें और खुद में एक सकारात्मकता का अनुभव भी कर सकें।
प्रसाद जी अत्यंत, अब उनका व्यवहार बताया है कि वे अत्यंत सौम्य थे, सॉफ्ट स्पोकन कह सकते हैं, शांत एवं गंभीर प्रकृति के व्यक्ति थे। वे परनिंदा एवं आत्मस्तुति दोनों से सदा दूर रहते थे, अर्थात दूसरों की कभी निंदा नहीं करते थे और स्वयं की कभी प्रशंसा नहीं करते थे। समझ में आया? पर निंदा एवं आत्मस्तुति, खुद का कभी गुणगान नहीं करते थे और दूसरों की कभी उपेक्षा या निंदा नहीं करते थे। यदि इस तरह का रवैया जीवन में मनुष्य अपना ले तो वो तो स्वयं ही महान की श्रेणी में शामिल हो जाए। वे बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे, ऑलराउंडर कह सकते हैं। वे मूलतः कवि थे, लेकिन उन्होंने नाटक, उपन्यास, कहानी, निबंध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं में उच्च कोटि की रचनाओं का सृजन भी किया। ठीक है, ना केवल वे कवि थे बल्कि नाटककार थे, कहानीकार थे, उपन्यासकार थे। इसलिए हिंदी साहित्य में उनकी एक अनोखी पहचान बनी हुई है जो हमेशा युगों युगों तक भी बनी रहेगी। प्रसाद साहित्य में राष्ट्रीय जागरण का स्वर प्रमुख है। संपूर्ण साहित्य में विशेषकर नाटकों में प्राचीन भारतीय संस्कृति के गौरव के माध्यम से प्रसाद जी ने यह काम किया। उनकी कविताओं, कहानियों में भारतीय संस्कृति और जीवन मूल्यों की झलक मिलती है। प्रसाद ने कविता के साथ नाटक, उपन्यास, कहानी संग्रह, निबंध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं में लेखन किया है। ठीक है, आप देख लेते हैं उनकी प्रमुख रचनाएं, ध्यानपूर्वक देख लीजिए। मैं यहां पर पुनः आपसे कहूंगी, पंत, प्रसाद, वर्मा और निराला, ये चार छायावादी आधार स्तंभ हैं। इनके बारे में संपूर्ण जानकारी आप याद रखिएगा हमेशा के लिए। पंत सुमित्रानंदन पंत, प्रसाद जयशंकर प्रसाद, वर्मा महादेवी वर्मा और निराला सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इनकी रचनाएं, जीवन, मृत्यु, उपलब्धियां सब कुछ टंग पर रखिए बेटा, क्योंकि कभी-कभी जब कभी हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे ना आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में, तो इनका एक ना एक प्रश्न तो अवश्य आ जाता है, चाहे वो कोई रचना दे दी जाए और पूछ लिया जाए किसकी है, या फिर किसी का नाम दे दिया जाए और रचना पूछ ली जाए कि किसने लिखी या ये रचना किसकी है या कवि कौन है, कुछ भी पूछा जा सकता है। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं जयशंकर प्रसाद जी की रचनाओं के बारे में। अजात शत्रु, स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त नाटक से देवसेना गीत लिया गया है। चंद्रगुप्त से कार्नेलिया का गीत लिया गया है। राजश्री, ध्रुव स्वामिनी नाटक है। कंकाल, तितली, इरावती अपूर्ण उपन्यास, आंधी, इंद्रजाल, छाया, प्रतिध्वनि और आकाशदीप कहानी संग्रह है। काव्य और कला तथा अन्य निबंध निबंध संग्रह है। झरना, आंसू, लहर, कामायनी, कानन कुसुम और प्रेम पथक इनकी कविताएं हैं। ये बहुत ही प्रसिद्ध कविताओं के यहाँ पर नाम लिखे हैं, झरना, आंसू, लहर, कामायनी। कामायनी तो एक ग्रंथ टाइप कह सकते हैं, बहुत ही सुंदर रचना है ये। कानन कुसुम और प्रेम पथिक, ठीक है। अब चलते हैं कि ये जो devsena ka geet है किसके द्वारा रचित है, ये तो आपको पता चल ही गया होगा। जी हाँ, जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा रचित है। और कौन से नाटक से लिया गया है? स्कंदगुप्त से। devsena ka geet प्रसाद जी के स्कंदगुप्त नाटक से लिया गया है। देवसेना मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन थी। हूणों के आक्रमण से आर्यावर्त संकट में है, भारत संकट में था और बंधु वर्मा सहित उस परिवार के सभी लोगों को वीरगति प्राप्त हुई, क्योंकि युद्ध में वीरगति तो प्राप्त होती ही है, ठीक है। बची हुई देवसेना भाई के सपनों को साकार करने के लिए राष्ट्र सेवा का व्रत लिए हुए। अब भाई के जो सपने थे उनको साकार करने के लिए देवसेना ने यह संकल्प लिया कि अब मैं अपने भाई की, भाई ने जो इच्छा जाहिर की थी या भाई ने जो संकल्प लिया था उसको मैं पूरा करूंगी, राष्ट्र सेवा का व्रत ले लिया। जीवन में देवसेना को स्कंदगुप्त की चाह थी। अब स्कंदगुप्त जो सम्राट था, देवसेना के मन में स्कंदगुप्त के लिए प्रेम की भावना जागृत हुई और उसने स्कंदगुप्त को पाने के लिए बहुत सारे प्रयास भी किए, परंतु वह सफल नहीं हुई। और जब उसे पता चला कि स्कंदगुप्त उससे प्रेम नहीं करता बल्कि विजया जो कि कुबेर की, धन कुबेर की कन्या थी, उससे प्रेम करता है, तो उसे बहुत दुख हुआ। किंतु स्कंदगुप्त मालवा के धन कुबेर की कन्या विजया का स्वप्न देखते थे। तो जीवन के अंतिम मोड़ पर स्कंदगुप्त देवसेना को पाना चाहता है। अब जब देवसेना स्कंदगुप्त को पाना चाहती थी, जब स्कंदगुप्त विजया के पीछे थे और जब देवसेना ने प्रेम से विरक्ति ले ली और उसने अपने आप को मतलब इन सभी मोह या प्रेम से छुटकारा पाने के लिए भारत या राष्ट्र की सेवा में लग जाने के लिए अपना मन एकाग्रचित कर लिया, तब स्कंदगुप्त आते हैं उसके समक्ष परिणय निवेदन लेकर, लेकिन फिर देवसेना ने उसके निवेदन को स्वीकार नहीं किया। ठीक है, तो क्या हुआ जीवन के अंतिम मोड़ पर स्कंदगुप्त देवसेना को पाना चाहता है, किंतु देवसेना तब तक वृद्ध पर्णदत्त के साथ आश्रम में गाना गाकर भीख मांगती है और महादेवी की समाधि परिष्कृत करती है। स्कंदगुप्त के अनुनय विनय पर जब वह तैयार नहीं होती तो स्कंदगुप्त आजीवन कुंवारा रहने का व्रत ले लेता है। अर्थात ना तो देवसेना ने विवाह किया और ना ही फिर स्कंदगुप्त ने ही विवाह किया। उसने भी आजीवन ब्रह्मचारी का वचन ले लिया और देवसेना तो पहले से ही समर्पित हो चुकी थी कि अब मैं भिक्षुणी बनकर जीवन व्यतीत करूंगी, मुझे प्रेम या ये अब जो संबंध है, रिश्ते हैं, वो नहीं बनाने। ठीक है। इधर देवसेना भी कहती है कि हृदय की कोमल कल्पना सो जा, जीवन में जिसकी संभावना नहीं, जिसे द्वार पर आए हुए लौटा दिया, उसके लिए पुकार मचाना क्या तेरे लिए अच्छी बात है। तो अब वो अपने मन की जो भावनाएं थी, जो विगत स्मृतियां थी, जो यादें थी, उनसे कहती है कि बस अब मुझे विगत स्मृतियों को बिल्कुल भी याद नहीं करना है, तुम सारी स्मृतियां मेरा पीछा छोड़ो और लौट जाओ। ठीक है। आज जीवन के भावी सुख, आशा और आकांक्षा सब में सबसे मैं विदा लेती हूँ, चाहे कोई अच्छा रहा हो मेरे साथ, चाहे मेरे सुखद पल रहे हों या दुखद पल रहे हो, मैं सबसे विदा लेती हूँ, सबसे मुझे विरक्ति सी हो गई है, अब मुझे अपने उस जीवन से कुछ नहीं लेना देना। ठीक है। तब वह गीत गाती है, आह वेदना मिली विदाई, मतलब उसे दुख ही मिला तो वो आ, मतलब हृदय उसका रोता है, बिलखता है और वो अपने विगत विगत स्मृतियों को याद नहीं करना चाहती, भूलना चाहती है। ठीक है। साथ ही साथ devsena ka geet कविता में देवसेना अपने जीवन पर दृष्टिपात करते हुए अपने अनुभवों में अर्जित, अनुभवों में अर्जित मतलब जो अनुभवों से उसे प्राप्त हुआ, अर्जित मतलब जो प्राप्त हुआ, वेदनामय क्षणों को याद करती है कि जो भी उसके जीवन में उसे प्राप्त हुआ, उसने स्कंदगुप्त को चाहा, प्रेम प्राप्त नहीं हुआ, उसे दुख प्राप्त हुआ। उसके माता पिता उसको अकेला छोड़कर वीरगति को प्राप्त हुए, उसको दुख प्राप्त हुआ। एकमात्र भाई ही उसका सहारा था, उसको भी युद्ध में वीरगति प्राप्त हुई, फिर उसको दुख प्राप्त हुआ। जैसे तैसे उसके मन में प्रेम जागा, लेकिन स्कंदगुप्त ने उसके प्रेम को ठुकरा दिया तो प्रेम वेदना से भी उसको दुख प्राप्त हुआ। तो हर तरफ से, मतलब पूरी तरह से जो देवसेना थी वो टूट सी गई थी, है ना। तो अपने वेदनामय क्षणों को याद कर रही है जीवन के इस मोड़ पर, अर्थात जीवन संध्या की बेला में वह अपने यौवन के क्रियाकलापों को याद कर रही है कि मैंने क्या क्या किया, किसके लिए मैंने क्या किया, कितना मेरा जीवन रहा, वो सब कुछ अपने आप ही उसको ऐसा लग रहा है जैसे बस फ्लैशबैक में सब कुछ चल रहा है। वह अपने यौवन के क्रियाकलापों को भ्रमवश किए गए कर्मों की श्रेणी में ही रखती है और उस समय की की गई नादानियों के पश्चाताप स्वरूप अपनी आंखों से आंसू की अजस्र धारा बहती जा रही है। अब वो ये भी सोच रही है कि मैंने जो किया या मेरे मन में जो भाव उत्पन्न हुए, वो भ्रम था, वो सच्चाई नहीं थी, क्योंकि वास्तविकता तो ये है जो मेरा जीवन या जिस तरह का जीवन मैं आज जी रही हूँ, वास्तविकता वो है। क्योंकि कहते ना कि अरे तभी तो प्रेम को पागलपन भी कहा गया है, आशा को बावली भी कहा गया है कि प्रेम में तो सब पागल हो जाते हैं। आत्मकथ्य हरिवंश राय बच्चन जी की कहानी कविता सुनी होगी, उसमें भी उन्होंने यही कहा है। साथ ही साथ हम जयशंकर प्रसाद जी की कविता की बात करें, कथानक की बात करें, आत्मकथ्य की बात करें, तो उन्होंने भी यही कहा है कि प्रेम पागल है। तो वो भी अपने आप को सोचती है कि मैंने भ्रमवश जो भी मेरे अंदर भावनाएं उत्पन्न हुई जब मैं किशोर अवस्था में थी, जब मैं यौवन अवस्था में थी, तो वो सच्चाई नहीं थी, वो सब भ्रम था। सच्चाई तो ये है, वास्तविकता तो ये है जो मैं वर्तमान में भोग रही हूं, अर्थात जो मेरे सामने है वही सच्चाई है। जो मैंने नादानी में किया उसे मैं याद नहीं करना चाहती, लेकिन भूल भी नहीं पा रही है ना, ठीक है। और आंसू बनकर वो धाराएं बहती जा रही हैं उसके दुख की। अपने आसपास उसे सबकी प्यासी निगाहें ही दिखाई पड़ती हैं और वह स्वयं को इनसे बचाने की कोशिश करती है। फिर भी जो उसके जीवन की पूंजी है, सारी कमाई है, वह उसे बचा नहीं सकी। यही विडंबना है, यही वेदना है। प्रलय स्वयं देवसेना के जीवन रथ पर सवार है। वह अपनी द्रुतमान दुर्बलताओं और हारने की निश्चितता के बावजूद प्रलय से लोहा लेती रहती है। मतलब उसका सामना करती है। लोहा लेना मतलब सामना करना, कितनी भी बड़ी से बड़ी मुसीबत, जैसे विपदा आ जाए, परेशानी आ जाए, बाधा आ जाए, उसका सामना करना, डट का सामना करना, वही होता है कि लोहा लेना, ठीक है। उसको पता है कि मैंने, मेरे साथ जो हुआ उससे मैं पूरी तरह से टूट चुकी हूं, लेकिन फिर भी वो समय के साथ, प्रलय के साथ, अंत के साथ डट कर खड़ी है कि मैं मुकाबला करूंगी, मैं थक गई हूं अपने जीवन से, लेकिन परिस्थिति से हार नहीं मानूंगी। गीत के शिल्प में रची गई यह कविता वेदना के क्षणों में मनुष्य और प्रकृति के संबंधों को भी व्यक्त करती चलती है कि किस तरह से मानवीय भावनाएं हैं। अब ये जो जब भी हम जयशंकर प्रसाद जी की रचनाएं पढ़ते हैं, खास तौर से कविताएं पढ़ते हैं, तो कहीं ना कहीं हम अपने आप को कनेक्ट किसी ना किसी रूप में कर ही लेते हैं कि हाँ दुख तो हुआ था सच में, ऐसा झंझोड़ने वाला या झकझोरने वाला कोई ना कोई, मतलब जब भी पाठक इन कविताओं को पढ़ते हैं, प्रसाद जी की जब भी रचनाओं को पढ़ा जाता है या सुना जाता है, तो मनुष्य अपने आप को कनेक्टेड कर ही लेता है। यही विशेषता है। क्यों, कैसे नहीं करेगा भाई, स्वयं जयशंकर प्रसाद जी के अपने अनुभव होते हैं। किसी भी कवि की कल्पना कोरी नहीं होती है, कहीं ना कहीं उनके अपने अनुभव छुपे होते हैं। दूसरी कविता है कार्नेलिया का गीत, ठीक है, जो कि प्रसाद के चंद्रगुप्त नाटक का एक प्रसिद्ध गीत है। कार्नेलिया सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस की बेटी है। देवसेना बंधु वर्मा की बहन है और यहाँ कार्नेलिया सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस की बेटी है। अब समझ आया? सिंधु के किनारे ग्रीक शिविर के पास वृक्ष के नीचे बैठी हुई है और कहती है, अब वो भारत के सौंदर्य को देखते हुए गीत गा रही है। तो यही है कार्नेलिया का गीत, जिसमें उसने भारत की सुंदरता, झरने, नदी, पशु, पक्षी, यहाँ के लोगों की भावनाओं का, आत्मीयता का बहुत सुंदर वर्णन किया है। सिंधु का यह मनोहर तट जैसे मेरी आंखों के सामने एक नया चित्रपट उपस्थित कर रहा है। इस वातावरण से धीरे धीरे उठती हुई प्रशांत स्निग्धता जैसे हृदय में घुस रही है। लंबी यात्रा करके जैसे मैं वहीं पहुंच गई हूं जहां के लिए चली थी। यह कितना निसर्ग सुंदर है, कितना रमणीय है, कितना मनमोहक है। हाँ, वह आज वह भारतीय संगीत का पाठ देखूं, भूल तो नहीं गई। तब वह यह गीत गाती है, अरुण यह मधुमय देश हमारा। इस गीत में हमारे देश की गौरव गाथा तथा प्राकृतिक सौंदर्य को भारतवर्ष की विशिष्टता और पहचान के रूप में प्रस्तुत किया गया है। हाँ, प्रसाद जी द्वारा रचित है और उन्होंने यही कहा है कि ये सिकंदर जो थे, कार्नेलिया के सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस की बेटी है, जो भारत की सुंदरता को देखकर गीत गाती है। पक्षी भी अपने प्यारे घोंसलों की कल्पना कर जिस ओर मुड़ते हैं वही है प्यारा भारतवर्ष। अनजान को भी सहारा देना और लहरों को भी किनारा देना हमारे देश की विशेषता है। सही मायने में भारत देश की यही पहचान है। तो उसने कार्नेलिया का गीत में उन्होंने राजकुमारी कार्नेलिया के द्वारा इस गीत को गाया है। ये जो कविता रूपी है ये देवसेना है। अब आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो अब एक बात मेरी ध्यान से सुन लो कि कोई भी पंक्ति आपकी परीक्षा में पूछी जा सकती है। मान लीजिए आ गया, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। अब आपसे पूछ लिया गया कि प्रस्तुत पंक्तियां किस कविता से ली गई हैं, इसके कवि कौन है। क्या आप समझ जाओगे कि हाँ ये देवसेना से ली गई हैं? कब समझोगे? जब इसके भावार्थ को समझ पाओगे बेटा। जब आप इसके भावों को, अर्थ को पूरी तरह से समझ जाओगे तो कोई एक पंक्ति भी आपको दे दी जाएगी ना, तुरंत आप गैस कर लोगे कि ये कविता तो देवसेना की है या कार्नेलिया का गीत है या और किसी चैप्टर की है। समझ में आया? आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। छल छल थे संध्या के श्रमकण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण। मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। अब वो अपनी विगत स्मृतियों को याद करके, कौन? देवसेना। देवसेना कौन थी? बंधु वर्मा की बहन थी। ठीक है, दुखी क्यों थी? क्योंकि उसके पास तो कुछ भी नहीं था, ना अपने स्वजन, ना अपने भाई, ना ही उसका अपना प्रेम। इसलिए वो पूरी तरह से अकेली पड़ गई थी और ऐसा लगता था, लगता क्या था, सच ही कहा है उसने कि जीवन से जैसे उसने हार मान ली। श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, पथिक उनींदी श्रुति में किसने यह विहाग की तान उठाई। ऐसा लगता था मानो उनींदी, उनींदी मतलब आधी नींद में है, थोड़ी जागी सी, कुछ सोई थी, है ना, कि वो सोच भी रही है लेकिन वो नहीं, मुझे कुछ याद नहीं करना, कहते ना नहीं मुझे नहीं सोचना, मैं नहीं सोचना चाहता, लेकिन भूला भी नहीं जा सकता क्योंकि ये जो पल हैं वो हमारे साथ घटित हुए हैं, देवसेना के साथ घटित हुए हैं। वो जो चाहती थी, जिस तरह के हर एक, मतलब हर एक व्यक्ति को अपना परिवार मिलता है, स्वजन मिलते हैं, लेकिन उसका तो अब अपना कोई भी नहीं है, तो वो कैसे उन क्षणों को भूल जाए। यौवन अवस्था बीत गई, वृद्धावस्था मतलब प्रौढ़ावस्था में उसने कदम रख लिया। अब जीवन के इस पल या इस पड़ाव पर स्कंदगुप्त आते हैं परिणय का निवेदन लेकर, तो वो उसको ठुकरा देती है, क्योंकि जब उसको प्रेम चाहिए था तब स्कंदगुप्त ने उसको ठुकरा दिया। ठीक है, तो यहां पर पूरी वेदना या विरह वेदना या श्रृंगार रस तो है, लेकिन वियोग श्रृंगार है। अब एक और बात सुनो, श्रृंगार रस क्या होता है? प्रेम का रस। रस मतलब क्या होता है? आनंद। ठीक है, इसके दो भेद होते हैं, एक होता है संयोग जो मिलने वाला होता है, दूसरा होता है वियोग जो बिछड़ने वाला। तो यहां पर प्रेम तो है लेकिन वियोग श्रृंगार रस है। समझ में आया? लगी सतृष्ण दीठ थी सबकी, रही, रही बचाए फिरती कब की, मेरी आशा आह बावली, तूने खो दी सकल कमाई। सब कुछ खो चुकी थी मैं, मेरी तरफ जब मैं किशोर मतलब यौवन अवस्था में थी, सब सब उसने कहा है कि जब सबकी ललचाई हुई नजरें सिर्फ मुझे देखती थी, सिर्फ मेरी काया पर अपनी कुदृष्टि डालती थी, जब कैसे जैसे तैसे मैंने अपने आप को अकेली रहकर बचाया, उस समय मेरा साथ किसी ने नहीं दिया। मुझे प्रेम की इच्छा थी, मुझे प्रेम नहीं मिला, मुझे एक सहारे की इच्छा थी, मुझे वो भी नहीं मिला। ठीक है, तो अब मैं इस अवस्था में उस प्रेम को क्यों स्वीकार करूं? ठीक है, तो उसने स्कंदगुप्त के परिणय निवेदन को अस्वीकार कर दिया। चढ़कर मेरे जीवन रथ पर प्रलय चला रहा अपने पथ पर, मैंने निज दुर्बल पद बल पर उससे हारी होड़ लगाई। हाँ, मैं हार चुकी थी लेकिन फिर भी मैंने प्रलय से होड़ लगा दी कि देख तू मुझे कैसे हरा सकता है, मैं नहीं हार सकती। जबकि मैं हार चुकी थी, मैं अपने जीवन से पूरी तरह से हार चुकी थी, कहीं से मुझे कोई आशा की किरण नजर नहीं आ रही थी, फिर भी मैंने कहा कि प्रलय तू मेरा क्या नाश करेगा, मैं तुझसे जीत कर ही रहूंगी। ठीक है, लौटा लो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हा हा खाती, विश्व न संभलेगी है मुझसे, इसने मन की लाज गवाई, इससे मन की लाज गवाई। मैं कुछ नहीं संभाल सकती, मुझसे अब भला क्या हुआ जा सकता है, तो इसलिए अब मैं कुछ भी नहीं चाहती। कार्नेलिया का गीत पढ़ते हैं।
अरुण यह मधुमय देश हमारा। अब वो देखती है नदी किनारे बैठी है राजकुमारी कार्नेलिया और भारत को या वहां के नदी झरनों पक्षियों का कलरव देख रही है और सुंदर सुंदर से जो भी पक्षी उड़ रहे हैं, घोंसले की तरफ जा रहे हैं, हवा चल रही है, फूल खिल रहे हैं और उसका जो गीत है वो बहुत सुंदर उसके अधरों पर आ गया है। अधर मतलब समझते हो, अधर मतलब होंठ। अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहां पहुंच अनजान क्षितिज को मिलता रहा सहारा। कोई भी यहाँ पर आ जाता है, सबको अपनापन मिलता है, ऐसा है हमारा देश। सरल तामरस गर्भ विभा पर नाच रही तरुशिखा मनोहर, छिटका जीवन हरियाली पर मंगल कुमकुम सारा। जब सूर्योदय या उषा के समय सूर्योदय की जो लालिमा वातावरण में छाई रहती है तो ऐसा लगता है जैसे संपूर्ण वातावरण कुमकुम से रंग गया हो, चारों तरफ सुंदरता ही सुंदर बिखरी होती है। लघु सुरधनु से पंख पसारे, शीतल मलय समीर हमार सहारे, उड़ते खग जिस ओर मुंह किए समझ नीड़ निज प्यारा। आप कोई पूछे कि भाई भारत कहाँ है, कहाँ है तुम्हारा देश भारत, तो कह देना उनको कि जिस तरफ पक्षी उड़ते नजर आ रहे हों, जिस तरफ हर एक कोई खिलखिलाते हुए आ रहा हो, तो समझ जाना वही हमारा देश है। पक्षी उड़ते आ रहे हैं तो घोंसले या पूरा भारत ही उनके लिए घोंसला है, वही हमारा भारत देश है। भारत को अलग से ढूंढने की आवश्यकता नहीं है, जहां प्रेम मिले, खिलखिलाता हुआ हर चेहरा मिले, पशु पक्षी कलरव ये सब एक साथ समझ में आए, दिखाई दे, तब अपने आप ही समझ जाना कि यही है हमारा भारत देश। बरसाती आंखों के बादल बनते जहां भरे करुणाकर जल, लहरें टकराती अनंत की पाकर जहां किनारा। जहां सागर की लहरें भी बहुत ऊंची ऊंची लहरें उठती है ना, और किनारे से टकराकर वो भी शांत हो जाती हैं, वही है हमारा भारत देश। हेम कुंभले उषा सवेरे, भरती ढुलकाती सुख मेरे, मंदिर ऊंगते रहते जब जगकर रजनी भरतारा। ऐसा लगता है मानो अब जैसे ही उषा या प्रभात या सुबह होने वाली होती है और तारे अपने आप छुपने लगते हैं, तो ऐसा लगता है जैसे रात भर के जागे हुए तारे अब सुख से अलसाए हुए से हैं, ना तो वो पूरी तरह से गायब हुए हैं और ना ही पूरी तरह से चमक रहे हैं। ठीक है, तो ये चंद्रगुप्त नाटक से ली गई है। अब हम चलते हैं प्रश्नों की ओर। यहां पर है कि कवि ने आशा को बावली क्यों कहा है, इसको मत देखिए और मुझे उत्तर बताइए कि कौन सी कविता का है। पहले तो आप ये बताओ, devsena ka geet की या कार्नेलिया के गीत की, बताओ। हम्म, हाँ, यस, devsena ka geet की। तो आशा को बावली क्यों कहा है?
आशा कब बावली हो जाती है? आशा जब बावली हो जाती है जब हम उस आशा को मतलब पूरी तरह से उसी आशा पर निर्भर हो जाते हैं। यस, बात की गई है तब की जबकि देवसेना स्कंदगुप्त से प्रेम करती थी और वो हर हाल में देव स्कंदगुप्त को पाना चाहती थी। ठीक है, अब वो भरसक प्रयास करती है, अथक प्रयास करती है कि मुझे स्कंदगुप्त चाहिए, परंतु जब उसे पता चलता है कि स्कंदगुप्त तो विजया से प्रेम करता है तो उसका हृदय मानो टूट सा जाता है। फिर भी उसे ऐसा लगता है नहीं, स्कंदगुप्त मेरा है, और वो उसके कई सपने बुनने लगती है और उससे उसको क्या मिलता है? दुख, दर्द, वेदना। ठीक है, इसलिए आशा को बावली कहा है। आशा बहुत बलवती होती है, एकदम तीव्र होती है, परंतु इसके साथ ही वह बावली भी होती है। आशा यदि डूबे हुए को सहारा देती है तो उसे बावला भी बना देती है। प्रेम में तो आशा बहुत अधिक बावली होती है। वह जिसे प्रेम करता है उसके प्रति हजारों सपने बुनता है, साथ ही साथ वो ये भी देखता है, मतलब उसे ये नहीं लगता कि मैं यदि प्रेम किसी से कर रहा हूं तो मुझे भी प्रेम मिले, बस वो सपने बुन बुन, आंखों को मुन बुन बहुत सारे सपने देखने लगता है। और अचानक से जब उसे पता चलता है कि मैं जो इतना उससे सामने वाले से प्रेम करता हूं और वहां से कुछ भी रिएक्शन नहीं है, या फिर हमें ये पता चल जाए, या जो प्रेम करता है उसे ये पता चल जाए कि वो तो किसी और से प्रेम करता है, तब उसका जो हृदय टूट सा जाता है। उस समय आशा मानो बावली हो जाती है। वह जिसे प्रेम करता है उसके प्रति हजारों सपने बुनता है, फिर उसका प्रेमी उससे प्रेम करे या ना करे, वह आशा के सहारे सपनों में तैरता रहता है। यही कारण है कि आशा बावली होती है। ठीक है, तो हमेशा अब हाँ, अब मैं ये तो नहीं कहूंगी कि आशा मत कीजिए, उम्मीद के सहारे ही ये दुनिया टिकी हुई है, लेकिन आशा के आ, मतलब पूर्ण रूप से निर्भर नहीं होना है, खास तौर से प्रेम के मामले में। ठीक है, यहां पर कवि ने यही बताया है। मैंने निज दुर्बल होड़ लगाई, इन पंक्तियों में दुर्बल, पदबल और हारी होड़ में निहित व्यंजना स्पष्ट कीजिए कि दुर्बल में क्या व्यंग है, दुर्बल पद बल में क्या है, हारी होड़ में क्या है, हारी है लेकिन फिर भी होड़ लगा रही है, इसमें कौन कौन से व्यंग निहित हैं। आखिर देवसेना ने अपने आप से ये क्यों कहा कि मैं हारी हूं फिर भी होड़ लगाती हूं प्रलय से, जबकि वो अपने जीवन से हार चुकी है, ऐसा लगता है कि अब कुछ नहीं रहा है, फिर भी वो कहती है कि ठीक है, जब जिस समय मुझे उसकी आवश्यकता थी उसने मुझे ठुकरा दिया, जब मुझे चाहिए था तब मुझे नहीं मिला, और अब जबकि मैं वो सब कुछ त्याग कर आगे बढ़ गई हूं, तब मेरे पास आता है तो मुझे भी नहीं चाहिए। ठीक है, देवसेना को आजीवन विपरीत परिस्थितियों का सामना करना पड़ा। जब उसके परिवार पर आक्रमण हुआ तो उसके भाई समेत पूरा परिवार वीर गति को प्राप्त हो गया। कोई भी उसका अपना उसके साथ नहीं रहा। वह बेचारी अकेली पड़ गई, उसका कोई सहारा नहीं था। उसके आगे मात्र एक ही रास्ता था कि वो देश सेवा को अपना ले, क्योंकि स्कंदगुप्त भी उसे ठुकरा चुके थे। जिसे वो प्रेम करती थी वो भी ठुकरा चुके थे। इसलिए वह अपनी विपरीत परिस्थितियों के साथ जीने लगी और परिस्थितियां इतनी प्रबल थी कि वह उसके आगे हार गई। परिस्थितियों ने भी उसको मतलब दुखी ही किया। उसने परिस्थितियों से लड़ने के लिए जो होड़ लगाई, यहाँ उसकी बात की गई है, अर्थात परिस्थितियों से उसने मुकाबला किया लेकिन वो जीत नहीं पाई। उसने ऐसा नहीं है कि वो पहले ही हार गई, परिस्थितियों को देखकर पहले से हारी हुई थी तो बिना औजार हटाए हार स्वीकार कर ली। उसने लोहा लिया लेकिन जीत नहीं पाई। ठीक है, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। कुछ इस तरह से पंक्तियां दी जा सकती हैं और अब अनुमान आपको लगाना होगा। जैसे अभी तो हमें पता है कि हम devsena ka geet पढ़ रहे हैं या कार्नेलिया का गीत पढ़ रहे हैं, लेकिन वहां तो कोई भी किसी भी पंक्ति को पूछ लिया जाएगा, तब आप कैसे अनुमान लगाओगे कि ये इस कविता की पंक्ति है या ये इस गद्य की कथन है, जब जबकि आपने बहुत ध्यानपूर्वक सुना है और उसके अर्थ को समझा है। क्लियर हुआ? देखो, श्रमित स्वप्न की मधुमाया डैश डैश है तान उठाई, खा है लौटा लो डैश डैश है लाज गवाई। अब ये जो प्रथम पंक्तियां हैं श्रमित स्वप्न की मधुमाया, इस काव्यांश की विशेषता है कि इसमें स्मृति बिंब बिखरा पड़ा है, मतलब यादों के सहारे ही प्रतीक या बिंब या सिंबल्स की बात की गई है। देवसेना स्मृति में डूबी हुई है, उसे वे दिन स्मरण हो रहे हैं जब उसने प्रेम को पाने के लिए अथक प्रयास किए थे, भरसक प्रयास किए थे, परंतु फिर भी प्रेम उसे प्राप्त नहीं हुआ था। वो फिर भी हारी नहीं, वो कोशिश करती गई, करती गई, करती गई, परंतु जब उसे पता चला कि स्कंदगुप्त तो विजया से प्रेम करता है तो उसे बहुत दुख हुआ और वो वहां से आगे बढ़ गई। ऐसा नहीं है कि उसने वहां से जीवन को ही नकार दिया हो, वो जैसे तैसे हिम्मत जुटाकर आगे बढ़ती है और अपने भाई के स्वप्न को पूरा करने के लिए राष्ट्र सेवा में जुट जाती है और भिक्षुणी बनकर जीवन यापन भी करती है। ठीक है बेटा, तो यहां पर जब उसने प्रेम को पाने के लिए अथक प्रयास किए परंतु वह असफल रही। अब उसे अचानक उसी प्रेम का स्वर सुनाई पड़ रहा है। यह उसे चौंका देता है, क्योंकि जब बार बार यही आती है ना बात बेटा कि जब उसे चाहिए था प्रेम तब तो उसने ठुकरा दिया, और जब अब उन सभी बातों से, प्रेम से उन सभी स्मृतियों से वो दूर जाना चाहती है, तो फिर वही स्मृतियां उसके सामने आकर खड़ी होती हैं, तो वो अब उनको अपनाना नहीं चाहती। इसमें उल्लेख किया गया है, इसे आधी रातों में गाया जाता है, ठीक है। स्वप्न को कवि ने श्रम रूप में कहकर गहरी व्यंजना व्यक्त की है। स्वप्न को मानवीय रूप में दर्शाया है। गहन विपिन एवं तरु छाया में समास शब्द है। इन पंक्तियों के मध्य देवसेना की असीम वेदना स्पष्ट रूप से दिखती है। समझ में आया कि किस तरह से उन्होंने ये बताया है कि देवसेना पूरी तरह से विरह वेदना में तड़प रही थी, दुखी थी, परिवार नहीं था, अपने कोई भी नहीं थे, एकमात्र सहारा था, उसने भी उसको ठुकरा दिया, ठीक है। इस पर व्यंग्य किया है। दूसरी जो पंक्तियां हैं कि लौटा लो डैश डैश है लाज गवाई। इस काव्यांश की विशेषता है कि इसमें देवसेना की निराशा से युक्त हतोत्साहित मनोस्थिति का पता चलता है। स्कंदगुप्त का प्रेम वेदना बनकर उसे प्रताड़ित कर रहा है। मतलब जो स्कंदगुप्त का प्रेम था, उसके मन में जो स्कंदगुप्त के प्रति प्रेम था, वो वेदना, वेदना मतलब क्या होता है, दुख, उसे बार बार दुखी कर रहा है, क्योंकि वो उन्हीं यादें, उसके मन में वो यादें हैं, उन स्मृतियों को वो भूलना चाहती है परंतु नहीं भुला पाती। हाँ हाँ शब्द पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का उदाहरण है। जब भी कभी एक ही शब्द या एक ही इस तरह का अक्षर आता है और उसका अर्थ भी समान हो तो वहां पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है, ठीक है। यहाँ पर आप बता सकते हैं काव्य सौंदर्य में कि कौन से अलंकार हैं, कौन से रस हैं, कौन से छंदों का प्रयोग किया गया है, क्या सुंदरता आई है काव्य में, किसके आने से सुंदरता बढ़ गई है, इन्हीं सबसे आप काव्य सौंदर्य को स्पष्ट कर सकते हैं। समझ में आया? devsena ka geet समझ में आया? कार्नेलिया का गीत समझ में आया? Very good. कार्नेलिया के गीत में पता है क्या हुआ था ना, जब वो भारत में नदी किनारे बैठती है कार्नेलिया और कितने सुंदर सुंदर दृश्य जब देखती है तो उसको लगा, और उसका जो गीत है उसको प्रसाद जी ने यहाँ पर व्यक्त किया है कि सबसे सुंदर देश हमारा, जहां पर नहीं कि जहां पर वो है ना धरती बदले रंग, जहां की बोली में रंगोली सात रंग, ठीक है, वही है देश हमारा। तो इसी तरह से कार्नेलिया के गीत में भी भारत के सौंदर्य का वर्णन किया है। जैसे प्रश्न आ गया है, कार्नेलिया का गीत कविता में प्रसाद ने भारत की किन विशेषताओं की ओर संकेत किया है? तो इसमें सूर्य की लालिमा जब पेड़ों पर पड़ती है, जब सूर्य की लालिमा पेड़ों पर पड़ती है तो उस चोटी पर पहुंचती है, ऐसा लगता है मानो वह नाच रही हो, क्योंकि पेड़ हिलते हैं डुलते हैं तो सूर्य की किरणें भी उनके साथ साथ नाचती गाती नजर आती हैं। सारी हरियाली पर सूर्य की किरणों का प्रकाश पड़ता है और साथ ही साथ यह वही देश है जिसके ओर पक्षी भी अपने रंग बिरंगे पंखों को फैलाकर उड़े चले आते हैं और वह सोचते हैं कि वह यही घोंसला बनाए, क्योंकि वह इसे अपना घर समझते हैं।
पशु, पक्षी, वृक्ष, नदियां, झरने सब यहाँ पर प्रफुल्लित हैं, प्रसन्नचित्त हैं। यहाँ के निवासियों के हृदय में करुणा के भाव रहते हैं और वह अपने दुखों को भूलकर सभी के दुखों को दूर करने का प्रयास करते हैं। सभी पर सांत्वना या ढांढस भरा हाथ फेरते हैं। इस देश की इतनी विशालता है कि सागर की लहरें भी इसके तट से टकराकर आराम पाती हैं। आया समझ में? तो ये है हमारा देश। अब है उड़ते खग और बरसाती आंखों के बादल में क्या विशेष अर्थ व्यंजित है? उड़ते खग, ठीक है, खग मतलब पक्षी। कवि कहना चाहते हैं कि पक्षी भी अपने रंग बिरंगे पंखों को फैलाकर भारत को अपना नीड़, नीड़ मतलब क्या होता है? घोंसला, ठीक है, नीड़ का अर्थ होता है घोंसला, समझ आया? तो वो इस ओर भागे चले जाते हैं, सब आकर यहाँ सुख शांति पाते हैं। कोई भी अनजान व्यक्ति यदि यहाँ पर आ जाता है तो उसको भी ऐसा नहीं लगता कि मैं कौन सी जगह आ गया, क्योंकि यहाँ के लोग जो हैं, यहाँ के जो भी व्यक्ति हैं वो खुलकर सबका स्वागत करते हैं, सहृदय स्वागत करते हैं। अतिथि देवो भव और वसुधैव कुटुंबकम की जो हमारी मर्यादा चली आ रही है, जो चला आ रही है हमारी रीति रिवाज या संस्कृति, उसको हमेशा हमेशा के लिए अपनाया जाता है। बड़ों के साथ सम्मान पूर्वक व्यवहार किया जाता है, छोटों से स्नेह पूर्वक और अपनों के साथ तो प्रेम पूर्वक बर्ताव किया जाता है। आज भी यहाँ पर अतिथि देवो भव है, आज भी मित्रता है, आज भी हर एक रिश्ते को बहुत अच्छे से निभाया जाता है। यह है हमारे भारत देश की विशेषता, ठीक है। कविता में व्यक्त प्रकृति चित्रों को अपने शब्दों में लिखिए। तो सबसे पहले प्रातःकालीन सौंदर्य का बहुत सुंदर वर्णन किया है। कवि कहते हैं कि देश मधुरता से भरा हुआ है, मिठास से भरा है और निवा, यहाँ के निवासियों के मन में प्रेम भरा है और वह अत्यंत उत्साहित है। जब सूर्य की किरणें इस देश पर पड़ती हैं तो ऐसा लगता है मानो सारा देश एक सुंदर जगमगाते हुए रत्नों के भरे डब्बे के समान हो। खास तौर से यदि ग्रामीण जीवन की बात की जाए तो वहां पर फसलें हैं, लहलाते हुए खेत हैं, कहीं सरसों फूल रही है, कहीं अलसी लहरा रही है, कहीं चने हैं। तो ऐसा लगता है जैसे रंग बिरंगे फूल और सतरंगी रेती जहां पर तरबूज लगते हैं, वो ऐसा लगता है मानो कि आकर्षक करता है। जैसे रत्न जड़ित जो डब्बा है और उसको खोल कर रख दिया जाए तो सबकी आंखें चकाचौंध हो जाती है ना, उसी तरह से भारत की जो सुंदरता है उसको देखकर सभी मोहित हो जाते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, अब आपने सुन लिया है, समझ लिया है और आशा करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। यदि किसी तरह से किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं उसके अवश्य उत्तर अवश्य दूंगी। और बने रहो हमारे साथ, हम हैं आपके लिए। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bye bye, thank you so much.